आज आपको एल्मूनियम की लाइब वाइंडिंग दिखाऊंगा कटिंग कहीं से नहीं करूंगा पूरा इस्टेटर की वाइंडिंग दिखाऊंगा किस परकार से उत्ति आप देख सकते हो आज से चलने वाड़ी मसीन है रर्णिंग की कोईल वाइंडिंग कर रहा है स्टार्टिंग की कर जुकाऊं कर देख सकते हो आप से वाइंडिंग कर रहा हूं आपको पूल वाइंडिंग तक देखना है लाज टक कितना टाइम लगेगा कितनी जल्दी वाइंडिंग होती है पांच पंखे अभी सुबे से भर चुका हूँ ठक गया हूँ लेकिन अराम से कर रहा हूँ आप वाइंडिंग आप इस मशीन को जितनी तेश चलाना चाहो चला सकते हो और एल्मुनियम वाइर की वाइंडिंग है पैंट इस नंबर से कोपर में तो मैं और जादा स्पीड से चलाता हूँ देख सकते हो हाथ की स्पीड कि पनीशिंग भी आपको दीख रही होगी कितनी अच्छी कोईले बने रही है अब दूसरे हाथ को चेंग करते चला सता हूँ एक हाथ को चुपा है जोड़ा पलक जोड़ा स्लोट का यह पंगपा है अधिन लाइव चल रहा है अधिकल वाला लाइव देख रहा है तो इसमें अभी तक मसीन रुपी नहीं है पेपर मैंने कागच के लगाए हुए है गल्पी से एक पेपर लगाना भूल गया था वो भी लगाना पड़ेगा भी लाइव वाइंडिंग करके दिखा रहा हूँ वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक जरूर करें ख़ए बार सलोट अड़िटेड़ी रहती है तो अंदर डालने में थोड़ी परेशानी होती है इस देटर को अटक जाता है हमारा इस देटर को कर दो हमारे कमपलेट हो चुकी है कि जितना अच्छा स्टेटर होता है उतने बढ़ने में मजा आता है इसके बाद मैं एक एक पर लगा लेता हूँ यहां पर एक पेपर नहीं लगा हुआ इसके बाद मैंने पेपर लगा लिया है दुबारा से हमारी मश्री नहीं स्टार्ट हो चुकी है हमाद प्राप मैंने पया हुआ को जौर प्राब ले जिर दोबम पो यहां हुट पो अिर्ण यहाँ रर्श कम अबगई लाँ अभी तक एक वायर भी नहीं चुछता है वे ध्वाइंट नहीं है पंके में वह भी एल्मॉनियम की वायर से मसीन बहुत ही अच्छी है तिन साल मसीन पहुच चुका है पूरा लाइब वाइंडिंग दिखाया आपको करके इतना जल्दी पंक्खा भरती है यह भी आपको दीख रहा होगा विजली वाली मसीन से भी फाच चल रही है इसके बाद हमारी एक कोई रह जाएगी जब चाओ जब रोक सकते हो आज से आपका टन कोई ज़्यादा नहीं डलेगा नाई वायर खराब हो भी यह लोगा लाश्ट कोईल है टाइम आप देख सकते हो कितना टाइम लगा है रनीं की कोईल भरने में इस हिसाब से आप एक पंक्खे का टाइम ज़ोड सकते हो कम्पलेट वीडियो पसंदाए वीडियो को लाइक जरूर करें झाल